यूक्रेन और रूस में जारी तनाव के बीच राजधानी कीव स्थित भारतीय दूतावास ने यूक्रेन में रह रहे भारतीय नागरिकों को संयम बरतने की सलाह दी है। साथ ही कहा है कि भारतीय विदेश मंत्रालय तमाम विमानन कंपनियों के संपर्क में है ताकि भारत और यूक्रेन के बीच विमान सेवाओं को बढ़ाया जा सके। वहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने यूक्रेन के लोगों का आह्वान किया है कि वो रूस के संभावित खतरे के खिलाफ एकजुटता दिखाते हुए राष्ट्रध्वज फहराएं, राष्ट्रगीत गाएं। डे ऑफ यूनिटी के मौके पर यूक्रेन में नेशनल ओलंपिक स्टेडियम में 200 मीटर लंबा ध्वज प्रदर्शित किया गया और एक दिन की सार्वजनिक छुट्टी का ऐलान किया गया। पश्चिमी खुफिया एजेंसियों ने कथित तौर पर यह दावा किया था कि रूस बुधवार को हमला कर सकता है। हालांकि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने चेतावनी भी दी है।
Attacks Ukraine, it'll be met with overwhelming international condemnation. The world will not forget that Russia chose needless death and destruction.
और जो बाइडन ने सीधे रूस के लोगों को संबोधित किया और कहा कि आप हमारे दुश्मन नहीं हैं, लेकिन साथ ही संभावित प्रतिबंधों पर भी जोर दिया है। सैन्य अभ्यास के बाद रूस ने अपनी कुछ सैन्य टुकड़ियों को वापस बुला लिया, लेकिन यूक्रेन की सीमा के पास अन्य जगहों पर ड्रिल्स जारी है। फिर भी रूसी रक्षा मंत्रालय का कहना है कि अभी और सैन्य टुकड़ियां वापस आ रही हैं। रूस का कहना है कि यह सबूत है इस बात का कि वो हमले की तैयारी नहीं कर रहा है। पश्चिमी देशों का कहना है कि तनाव को इससे भी ज्यादा कम करने की जरूरत है। और आज ही नेटो देशों के रक्षा मंत्री ब्रसेल्स में बैठक कर रहे हैं। बीबीसी के रक्षा संवाददाता जोनाथन बील इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं।
They say they haven't seen evidence so far that Russia is withdrawing its forces.
उनका कहना है कि ऐसा कोई सबूत अभी तक नजर नहीं आया है जिससे लगे कि रूस अपने सैनिकों को वापस बुला रहा है, बल्कि रूस अपनी सैन्य मौजूदगी बढ़ा रहा है और यूक्रेन की सीमा के नजदीक आता जा रहा है।
In fact, they say in recent days and weeks saw Russia ramping up its military presence, getting nearer to the border with Ukraine. What they are going to discuss also, defense ministers of the 30 members of NATO, is bolstering its defenses in Central and Eastern Europe.
नेटो के 30 सदस्य देश मध्य और पूर्वी यूरोप में अपनी सुरक्षा बढ़ाने पर भी विचार विमर्श करेंगे।